मध्य प्रदेश के खरगोन में लोकायुक्त पुलिस ने श्रम विभाग के क्लर्क बाबू नारायण ब्राह्मणे को पाँच हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। आरोपी क्लर्क बाबू फरियादी जय नारायण गुप्ता से पुराने मकान के नक्शे की मांग को लेकर रिश्वत मांग रहा था। पुलिस ने सात अगस्त को आरोपी बाबू को घूस लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। जय नारायण गुप्ता के द्वारा इसके पहले भी तीन बार ऐसी बड़ी कार्यवाही लोकायुक्त के माध्यम से करवा चुके हैं। रिश्वतखोरों को पकड़वाने का पुलिस ने बीड़ा उठा रखा है। फरियादी जय नारायण ने बताया कि उन्हें श्रम अधिकारी ने नोटिस दिया था। नोटिस मिलने के बाद जब श्रम अधिकारी से मिले तो उन्हें विभाग के बाबू नारायण ब्राह्मणे से मिलने को कहा गया। मिलने पर बाबू ने उनसे रिश्वत की मांग की। फरियादी ने कहा कि वह रिश्वत नहीं देना चाहता था, इसलिए उन्होंने इसकी शिकायत इंदौर लोकायुक्त पुलिस को कर दी। शिकायत मिलने के बाद पुलिस ने जाल बिछाकर श्रम विभाग के क्लर्क बाबू नारायण ब्राह्मणे को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। जानकारी के अनुसार इस मामले में आगे की कार्यवाही की जा रही। आपको बता दें कि जय नारायण गुप्ता ने अपनी बासठ साल की उम्र होने तक भ्रष्टाचार करने वाले शासकीय विभाग के तीन कर्मचारियों को लोकायुक्त विभाग से रिश्वत के मामलों में रंगे हाथों पकड़वाते हुए भ्रष्टाचार का मामला दर्ज करवाया था। वह तीन अधिकारी कर्मचारियों को हाई कोर्ट तक सजा कायम रखने में मददगार रहे। नंबर वन, जय नारायण गुप्ता के द्वारा सन उन्नीस सौ चौरासी में खाद्य इंस्पेक्टर सुभाष चोरे को चार सौ रुपए लेते हुए लोकायुक्त के द्वारा ट्रैप करवाया था। नंबर दो, उन्होंने जिले के धोलकुट आदिवासी बहुल क्षेत्र में फॉरेस्ट विभाग के रेंजर अश्विनी कुमार वर्मा को लोकायुक्त विभाग से रिश्वत लेते रंगे हाथ सन उन्नीस सौ नब्बे में ट्रैप करवाया था। नंबर तीन में जिले के ही आहिर खेड़ा स्कूल में पदस्थ बाबू ओपी भटोरे को भी रिश्वत के मामले में सन दो हज़ार पाँच में रंगे हाथों लोकायुक्त द्वारा ट्रैप करवाया गया था। इन तीनों कर्मचारियों को सजाएं न्यायालय द्वारा दी। देश में ऐसे जय नारायण गुप्ता जैसे जागरूक नागरिक सभी हों तो देश से भ्रष्टाचार कम किया जा सकता है। जिले में एक मिसाल के रूप में है जय नारायण गुप्ता, जो ग्राम पंचायत स्तर के रहने वाले हैं और बारहवीं तक पढ़े लिखे हुए हैं। वह अपनी खिलौने की दुकान को गांव के बस स्टैंड पर चलाते।
जयनारायण गुप्ता मेरा परम मित्र है, बचपन से हम साथ में हैं और जब कभी भी ऑफिसर वर्ग द्वारा भ्रष्टाचार किया जाता है तो उनके खिलाफ संघर्ष करना उनका एक ध्येय बन गया है। निमाड़ में अभी तक कम से कम चार ऑफिसर और बाबुओं को रंगे हाथ ट्रैप करवाने में उन्होंने सफलता प्राप्त की है। जैसे इस देश में अन्ना हजारे ने भ्रष्टाचार के खिलाफ मुहिम खड़ी की थी, वैसे ही हमारे निमाड़ में जयनारायण गुप्ता एक ऐसे शख्स हैं जिन्होंने भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ना अपने जीवन का वसूल और सिद्धांत मान लिया है।
भ्रष्टाचार को समाप्त करना मेरा उद्देश्य यही है। विगत उन्नीस सौ चौरासी में मैंने एक फूड इंस्पेक्टर को विजिलेंस इंदौर से, लोकायुक्त इंदौर से पकड़वाया था और उन्नीस सौ नब्बे में अश्विनी कुमार वर्मा तीन स्टार रेंजर वन।
जारी किया, उससे संबंधित दस्तावेज भी हम देख रहे हैं और उसकी भी जब्ती की कार्रवाई की जाएगी।
क्या नाम है?
मैं डी एस पी प्रवीण सिंह बघेल, लोकायुक्त इंदौर से।
अभी आपने सात तारीख को लोकायुक्त दल बुलवाया था खरगोन जिले में और आपने कार्रवाई करी थी, वो किस विभाग की थी और क्या था मामला?
अभी दिनांक सात आठ दो हजार उन्नीस को मैंने श्रम जिला पदाधिकारी शैलेंद्र सिंह द्वारा मेरे को रुपयों की मांग लेकर प्रताड़ित किया जा रहा था और वो उनके बाबू नारायण ब्राह्मण के पास बार बार भेजते थे, उनसे तय कर लिया जाए, उनसे लेन देन का तय कर लो, आपका प्रकरण समाप्त कर दूंगा। मैं पैसा देना नहीं चाहता था, इसलिए नारायण ब्राह्मण ब्राह्मण से मैं जब मिला तो उन्होंने मेरे से छह हजार रुपए की मांग की, तो मैंने लोकायुक्त इंदौर को दिनांक चार आठ उन्नीस को शिकायत की। लोकायुक्त इंदौर द्वारा एक बंदा भेजा गया और दिनांक पाँच आठ को नारायण ब्राह्मणे को एक हजार रुपये दिए। उस बात एवं पाँच हजार रुपये की रिश्वत बुधवार देना तय हुई। मैं ये रिश्वत देना नहीं चाहता था, भ्रष्टाचारियों के खिलाफ कार्रवाई करवाना चाहता था, इसलिए मैंने लोकायुक्त महोदय से कहा टीम बनाकर भेजिए। उन्होंने एस पी महोदय ने टीम बनाकर खरगोन भेजी और मैं साथ में होकर के और उस नारायण ब्राह्मणे को दिनांक सात आठ उन्नीस को पाँच हजार रुपये रंगे हाथ देते पकड़वाया। मेरा मूल उद्देश्य यह है कि ऐसे भ्रष्टाचारियों के खिलाफ शासन में कार्रवाई करने के लिए जनता जागृत हो, ताकि गांव से, जिले से, देश से भ्रष्टाचार समाप्त हो सके।
क्या नाम है आपका सर और कहाँ रहते हैं?
मेरा नाम जय नारायण गुप्ता है। मेरा निवास गोगा पुराने पुलिस थाना गोगावा के सामने है, तहसील गोगावा, जिला खरगोन।
आपने अभी देखा है कि गोगावा निवासी एक दुकानदार, खिलौने के दुकानदार अपनी जागरूकता को आम आदमी तक पहुंचाने के लिए और अपने बासठ साल की उम्र में, में जिन्होंने चार लोकायुक्त चार कर्मचारियों को लोकायुक्त के ट्रैप करवाया है। कैमरामैन और Samachar Express से सहयोगी महेंद्र गुप्ता के साथ रिपोर्टर अमर वर्मा, भोपाल।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाएं।